पिछली वीडियो में हमें reduction of inequality and poverty पढ़ादा इस वीडियो में हमें पढ़ना है accommodation of social diversity यानि कि इसमें हम ये प्लबने की कोशिश करेंगे कि democracy जो है social diversity को accommodate करने में सफ़ल होता है successful होता है या नहीं होता है क्योंकि कोई भी जो है country चाहिए वह democracy हो या अधर form of government महां में हो कोई भी country आज के समाने में कोई भी country ऐसी नहीं है जहां पर diversity नहीं हो किसी ना किसी मामले में कही ना कहीं हमें किसी मामले में diversity देखने को मिलती है चाहिए धन के नाम हो कास्ट के नाम पर हो या फिर भाशा के आधार पर हो किसी भी आधार से color के आधार पर हो किसी भी आधार में हमें या किसी भी बेस पर हमें diversity जो है देखने को मिलती है हर एक country में और जहां पर भी diversity होगी वहाँ पर जितनी ज़्यादा diversity होगी वहाँ पर उतनी ज़्यादा तो वहां पर सोशल डाइवर्सिटी को एकुमोडेट करना यानि सामन जस्विठाना डेमोक्रेसी जो है इसमें सक्सेस्वल होती है या नहीं होती है यह हमें पढ़ना है या डेमोकरेसी हमें डेमोकरेसी को देवल आप होता है। बहुते हैं देमोकरेसी ह्युते हैं या weten या टेतों होती है वेकिन जो है democracy क्या करती है वो एक ऐसा प्रोसीजर डालाब करती है जिसके थ्रू उनके बीच में जो conflict है उनको solve करने की कोशिश की जाती है या reduce करने की कोशिश की जाती है जिसके वज़ह से वो ज्यादा explosive या ज्यादा boiling नहीं हो पाते हैं उससे पहले ही उनकी problem को reduce करने की को But we can certainly learn to respect these differences and we can also evolve mechanism to negotiate the differences. कोई भी society ऐसी नहीं है जो हाँ पर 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 permanently जो है एक बार जो है conflict resolve कर दो है तो permanently आपर conflict resolved हो जाता है लेकिन हम क्या कर सकते हैं हम जो difference है लोगों के बीच में उसकी respect कर सकते हैं और इस तरहीगे का कोई mechanism जो है develop कर सकते हैं जिसके वज़े से जो ये अंतर है लोगों की बीश में उसको negotiate किया जा सके और उनकी बीश में जो है accommodation maintained किया जा सके Democracy is best suited to produce this outcome. Non-democratic regime often turn a blind eye or to suppress internal social differences. Ability to handle social differences, division and conflict is thus a definite plus point of democratic regime. जो democracy है वो इस मामले में पूरी तरह से successful होती है क्योंकि वो क्या करती है democratic government में अगर different social groups के पीश में कोई conflict होता है उनको लडाई है तो democratic government उनको solve करने की कोशिश करती है, उनको solution provide करने की कोशिश करती है वो उसे suppress करने की कोशिश करते हैं, अपने power का use करते हुए क्योंकि non-democratic regime में लोगों के पास rights नहीं होते हैं, जिसके वज़ा से उनका आसानी से उनके rights को छीना जा सकता है क्योंकि वहाँ पर इस तरह के law नहीं होते हैं, कि अगर आपसे आपका rights छीना जा रहा है, तो आपका विरूद कर सकते हो और अपने rights को पा सकते हैं जिबकि democracy में ऐसा होता है कि अगर हमसे हमाने rights छीने जाते हैं, तो हम उसको विरूद कर सकते हैं वहाँ पावर का use करते हुए उनको suppress कर देते हैं, उनको solution provide करने की कोशिश नहीं करते हैं उनको solution provide नहीं किया जाता है, जिसके वज़ए से यह conflict कुछ देर के लिगेशन हो जाता है non-democratic regime में क्योंकि वहाँ पर उनको solve करने के लिए या उनको कोई solution provide नहीं किया जाता है लेकिन democracy में government जो हो कि उनको permanent solution provide करती है, कुछ नहीं कुछ ऐसा amendment करती है, कुछ नहीं कुछ ऐसा करने की कोशिश करती है ताकि उनके जो conflict है वो खताम हो सके और accommodation maintained हो सके जो कि इसी भी democracy का सबसे plus point होता है but the example of Shri Lanka remind us that democracy must fulfill two conditions in order to achieve this outcome लेकिन Shri Lanka का जो example था, जो first chapter में मुने पढ़ा Shri Lanka का जो example है वो हमें यह याद इलाता है कि democracy को अगर accommodative बनना है या different social group के पीश में accommodation maintain करना है तो उसे दो चीज़े अपने दिमाग में रखनी होगी जो democratic government है उसे दो चीज़े सबसे पहले अपने दिमाग में रखनी होगी अगर वो accommodation maintain करना चाहती है तो सबसे पहला it is necessary to understand that democracy is not simply ruled by majority opinion जो government है उसको यह समझना होगा कि democracy का मतलब सिर्फ rule of majority opinion नहीं होता है majority always need to work with minority so that government function to represent general view majority and minority opinion are not permanent जो है जो डिमोक्रिटी गवर्मेंट हो से इस बात को ध्यान में रखना होगा कि democracy क्योंकि यहां पर क्यों आता है जो अपनी majority proof कर लेता है वो अपनी government form करता है democracy में लेकिन majority proof करने का मतलब यहीं नहीं कि सिर्फ majority वाले जो community है वही बार बार अपनी majority proof करती रहे सिर्फ majority वालों के opinion ही government follow करती रहे है सिर्फ majority वाले के betterment के लिए या सिर्फ majority वालों को ध्यान में रखके उनकी interest को ध्यान में रखके government rule अगर्द करती है तो democracy में अपनी नहीं हो सकता तो government को यह समझना होगा कि rule of majority का मतलब यह भी किसे majority के फायदा किया जाए उसमें minority वालों को साथ मीने के चलना पढ़ता है मैंनोरी वालों को neglect नहीं किया सकता है या neglect नहीं करना है उनको साथ में लेकर ही government को काम करना है ताकि दोनों के पीश में accommodation maintained रहे otherwise minority वाले अपने आपको neglected feel करने लगेंगे और फिर conflict होना जरूरिये conflict गोगा ही second जो दूसरा point है कि government को ध्यां में रखना होता है कि it is also necessary that rule by majority does not become rule by majority community in term of religion or race or linguistic group etc rule of majority का मतलब यह नहीं है government को यह जानना होगा government को यह ध्यान में रखना होगा कि rule of majority का मतलब ऐसा नहीं हो जाए कि कोई particular जो है चाया वो भाशा के आधार पर हो race के आधार पर हो धर्म के आधार पर हो कास्ट के आधार पर हो किसी भी आधार पर सिर्स majority community वाले ही अपनी majority proof करते रहे और government form करते रहे ऐसा नहीं हो जो minority वाले है उनको भी उतने ही opportunity मिलनी चाहिए उनको भी उतने ही chances मिलनी चाहिए कि वह election में अपनी majority भले को minority group से belong करते हो लेकिन उनको इतनी opportunity मिलनी चाहिए कि वह election में अपनी majority proof कर सके और अगर हो अपनी majority proof करते हैं तो उनके government form करने का मौका मिलना चाहिए भले को minority group से belong करते हूं rule of majority majority group का rule बन के ना रह जाए यह government को ध्यान में रखना होगा अगर कहवी ऐसा होता है कि birth के आखार पर caste के आखार पर धर्म के आखार पर या उसे जो है उतनी opportunity नहीं दी जाती है तो इसका मतलब है कि वो democratic rule को seize कर रहा है democratic rule के खिलाफ है और इस तरीके से accommodation maintained होना possible नहीं है तो अगर government चाहती है कि कि किसी भी country में accommodation maintained for different social groups के भीशबे तो नहीं इन दो points को अपने दिमाग में रखना ज़रूरी है that's all in this video thank you कि अभूरी है आम